Hello guys, welcome back to my YouTube channel Education Hub and myself ANSHU Dhiman. So guys, आज की मेरी इस वीडियो में मैं हमारे class_9th के chattisgarh के जो स्टूडेंट्स हैं उनका इंग्लिश का ये मासिक आकलन जो कि अगस्त का है विद सॉल्यूशन लेकर आई हूँ। इससे पहले मैं बाकी की जो क्लासेस हैं एट्थ क्लास सेवेंथ क्लास उनके जो मासिक आकलन अभी चल रहे हैं उनके सॉल्यूशंस विद जो है आपके प्रोजेक्ट वर्क सहित आपको प्रोवाइड करा चुकी हूँ। सो अगर आपके कोई फ्रेंड सर्कल में या कजिन्स जो हैं उस क्लास में हैं तो उनको जो है मेरा चैनल शेयर कीजिए जिससे कि उनकी थोड़ी हेल्प हो सके। तो देखिए अब वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ध्यान से देखिएगा जिससे कि आपका कोई भी एक जो है क्वेश्चन मिस ना हो जाए। तो इसमें सबसे पहले आपसे पूछे जाएंगे जो है, देखिए ये 25 मार्क्स का होता है। तो सबसे पहले है चूज़ द करेक्ट अल्टरनेटिव, यानी कि आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा, पूछा जाएगा और इसमें जो है 4 ऑप्शंस आपको दिए जाएंगे, आपको राइट वाले पे टिक करना है। तो इसमें है sweet sorrow is an example of, यानी कि जो स्वीट सोरो है वो किसका एग्जाम्पल है। यहाँ पे आपको 4 ऑप्शंस दिए गए हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसमें जो है राइट हो जाएगा ऑक्सीमोरोन, जो है sweet sorrow is an example of oxymoron. Second है chess is a dash game according to the poet, यानी कि चेस जो है वो कैसा गेम है पोएट के अनुसार, प्राइसलेस, कर्शियस, ब्रेव या फ्रेंडली। तो, तो कर, कर्शियस जो है वो गेम है। थर्ड वाला है life is full of ups and downs, here up and downs mean, यानी कि हेयर यहाँ पे जो है अप एंड डाउन्स का मीनिंग क्या है, तो वो हो जाएगा सक्सेस एंड फेलियर्स, यानी कि अप्स एंड डाउन्स यानी कि लाइफ में जो है उतार चढ़ाव जीत हार चलती ही रहती है। फिर है if you win the race, यानी कि अगर आप रेस जीत जाते, तुम रेस जीत जाते हो, I should train you, I would train you, I will train you, तो मैं तुम्हें जो है ट्रेन करूँगा, तो I will train you हो जाएगा इसमें। Unless you work hard you dash pass the exam, unless यानी कि जब तक तुम कठिन परिश्रम नहीं करोगे तुम जो है किसी भी परीक्षा को पास नहीं कर सकते, सकते यानी कि कुड आएगा इसमें, जो मतलब कुड होता है can not आ जाएगा कैन का। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, तो इसमें आंसर है फर्स्ट आपका जो क्वेश्चन पूछा गया है how did Tarun prepare himself for the race, यानी कि जो तरुण है वो अपने आप को जो है रेस के लिए किस तरीके से तैयार करता है। तो आंसर है इसका Tarun got up at 4 in the morning, यानी कि वो सुबह 4 बजे उठता है एंड रन 10 मिल्स, यानी कि 10 मिल्स जो है रन करता है इन द इवनिंग, और मतलब शाम को he made his time accordance, यानी कि अपने टाइम के अनुसार to the thousand metre distance Reserved by the competition, thus he prepared himself. ठीक है, फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है whom did Tarun meet and how did that person console him, यानी कि वो किस तरीके से उसको सांत्वना देता है, दिलासा देता है इन हिज डिप्रेशन में, उसके डिप्रेशन में। तो इसका आंसर आप नोट करेंगे, तरुण मेट अ मैन, यानी कि वो एक आदमी से मिला, who was of about sixty, यानी कि जिसकी जो उम्र थी वो थी साठ वर्ष। He said to him that life is full of ups and downs, यानी कि उसने उसको समझाया कि जो लाइफ होती है वो अप्स एंड डाउन्स उसमें होते रहते हैं, ठीक है, सक्सेस एंड फेलियर जो कि अभी हमने देखा। So you can be the best runner in future, तो हो सकता है कि तुम अपने आने वाले भविष्य में बेस्ट रनर बन जाओ। He told him that he could train him, उसने उसको बताया कि वो उसको ट्रेन कर सकते हैं। If he would win the race on fourteen November, thus he consoled him, अगर वो जीतता है। फिर आपको कुछ जो है पजल्ड टाइप में जो है अरेंज करने हैं, या आपको लाइंस दी गई हैं in the parts of the application in a proper format. यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन का फॉर्मेट दिया गया है जो अनस्क्रैम्बल टाइप है, इसको आपको जो है सीक्वेंस में लगाना है। तो ये जब आप इसको देखेंगे तो I hope कि आप सभी को जो है एप्लीकेशन आती ही होगी। सो सबसे पहले हमारा जो सब्जेक्ट आता है एप्लीकेशन फॉर लीव आप लिखेंगे टॉप पे, फिर आप कुछ इस तरीके से लिखेंगे टू दी प्रिंसिपल, फिर आपके स्कूल का नाम आता है विद्या विद्यांचल स्कूल राजगढ़, फिर अपना सब्जेक्ट डाल दिया application for leave. Respected sir या madam, I wish to inform you that I have fever due to which I can not attend the classes. Kindly grant me one day leave on second August two thousand twenty two. Your obediently, फिर आप अपना नेम एंड डेट डालेंगे Akash and first August two thousand twenty two. फिर आपका फिफ्थ में आ जाता है ओरल। ये आपका ओरल होता है डिक्टेशन ऑफ टू और three lines from the lesson. किसी भी लेसन से आपके दो या तीन लाइन के आपके जो टीचर्स होंगे वो आपको डिक्टेट करेंगे। Ask each student to introduce their friend in two to five sentence. हर जो बच्चे को मतलब इसमें बोला जाएगा आपको अपने फ्रेंड को जो है फाइव लाइन्स में जो है सेंटेंसेस में एक्सप्लेन करना है कि उसमें आप अपने फ्रेंड के बारे में लिख सकते हैं, उसकी हॉबीज़ लिख सकते हैं, उसकी फेवरेट चीज़ें लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं, फाइव लाइंस फाइव सेंटेंसेस। फिर क्वेश्चन सिक्स है, the poet wants to cool the pain of dash, यानी कि किसका जो है मतलब पेन कूल करना चाहता था, लॉस्ट रॉबिन। सेवेंथ है, how does the poet want to help the robin, वो किस तरीके से रॉबिन की हेल्प करना चाहता था। The poet's life would not be in vain if he help a robin to its nest. Eighth है, find two pair of rhyming words from the poem. Rhyming words यानी कि मिलते जुलते, तो पेन वेन हो जाएगा, पेन के जैसा वेन हो गया एंड वेन के जैसा अगेन हो जाएगा। नाइन्थ है, find a word which means painful from the poem, यानी कि पोएम में पेनफुल का जो है वर्ड जो है तो इसमें हो जाएगा acting. The poet's life would not be in vain if he dash breaks a heart या फिर help a robin to its nest, तो इसमें आ जाएगा breaks a heart. So friends ये थे हमारे सॉल्यूशंस। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है so guys please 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 hit the like button, और अगर आपको किसी और सब्जेक्ट का चाहिए तो जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए और अपने वैल्यूएबल फीडबैक्स दीजिए, जिससे कि मुझे पता लगे कि मेरी वीडियो जो है आपके लिए हेल्पफुल रही है। So good luck for your assignment friends. आज के लिए इतना ही। Thank you so much.